हरे Krishna. आज Radhashtami के परम पावन अवसर पर हम राधा रानी की जो महिमा है उसके एक पहलू पर चर्चा करेंगे कि उनका निस्वार्थ सेवा भाव। हम इस भौतिक जगत में देखते हैं कि हम बहुत सी चीजें चाहते हैं, मुझे ये चाहिए, वो चाहिए, ये चाहिए, और आजकल के विज्ञाप विज्ञापनों के समाज में, संस्कृति में तो इतनी सारी इच्छाएं बढ़ जाती है, पर वास्तव में हमारे हृदय की सबसे मूलभूत जरूरत क्या है? वो वास्तव में संबंध है। हाँ, हम हमारा हृदय चाहता है कि हम प्रेम करें और प्रेम प्राप्त करें। और कई बार हमारे जीवन में ऐसे हो जाता है कि हमारा जो मन है वह जो हमारे लिए मौल्यवान है उससे हमें दूर ले जाता है। कि जो हमारे लिए क्या महत्वपूर्ण है, मान लीजिए हमें हम घर आए हैं काम करके, तो हमें परिवार वालों के साथ हमें समय बिताना है, पर हमारा सोशल मीडिया पे फोन है तो ये देखो, वो देखो, वो देखो, उसमें समय डाल देते हैं। ए, मैं एक कार्टून देख रहा था तो एक आदमी कहता है कि अपने दोस्त से कि कल मेरा जो इंटरनेट था चला गया था, इसीलिए मुझे अपने परिवार के साथ कुछ समय बिताना पड़ा। अच्छा लग, ऐसा लगता है कि वो सब अच्छे लोग हैं, <laughs> वो सब अच्छे लोग हैं, <laughs> मतलब क्या कि क्या आप उनको जानते भी नहीं हो? <laughs> तो ऐसे होता है कि कई बार हमारा मन अंदर से और हमारा जो संस्कृति है बाहर से हमें भौतिक दृष्टि से भी जो महत्वपूर्ण है उनसे दूर ले जाती है। और इसके परे अगर जाना है तो कैसे जाना है? एक है कि एक एक बहुत ही रिलायबल, बहुत अच्छी पद्धति है कि सेवा भाव जागृत करना। तो मैं दूसरों के लिए क्या कर सकता हूँ, और उसमें जितना निस्वार्थ सेवा भाव होगा उतना अच्छा है। सेवा भाव तो सब में होता है। बड़ी बड़ी कंपनीज में अभी कहते हैं customer satisfaction is our top most priority. हम सब चाहते हैं कस्टमर सेटिस्फैक्शन, हमारे जो ग्राहक है उनको हम संतुष्ट करें, पर वो वास्तव में सेवा भाव क्या है? वो स्वार्थी है। वो क्यों वो ग्राहक को ग्राहकों को संतुष्ट करना चाहते हैं? क्योंकि ग्राहक पैसा दे रहे हैं। तो वास्तव में जब प्रेम का संबंध होता है तो सेवा भाव जरूर होता है, पर वो कैसे होता है? निस्वार्थ सेवा भाव होता है। कुछ समय पहले मुझे <clears throat> America का जब इंडिपेंडेंस डे था, उस समय उनका डाइवर्सिटी एक प्रोग्राम था, तो ऑनलाइन मुझे हाँ, हाँ, भारत की हाँ, एक भारतीय के रूप में वहां पे बोलने का मौका मिला। थोड़ा सा प्रोग्राम था, not a national program but program था। तो वहां पे तो फिर वो वो बताए थे कि कैसे एक अमेरिकन पैट्रियट था, वो America का राष्ट्र राष्ट्रवादी राष्ट्रभक्त था, वो कहता था कि मेरे जिंदगी का एक ही मुझे रिग्रेट है, मुझे पश्चाताप है, मुझे दुख है, मेरे ग्लानि है, एक ही चीज है, क्या है कि मुझे America का सेवा का सेवा करने के लिए एक ही जन्म है मेरे पास। तो अभी ये जो है हम कह सकते हैं ये America एक भौतिक देश है, ठीक है, पर क्या है यहाँ पे भी एक सेवा भाव दर्शाता है। और जब ये सेवा भाव होता है तो उससे हृदय को एक बहुत ही डीप गूढ़ स्तर पे संतुष्टि मिलती है। तो शास्त्रों में बताया गया है कि यही सेवा भाव जो है भक्ति में सर्वोच्च संतुष्टि प्रदान करता है, क्योंकि ये भगवान की ओर जाता है। और ऐसे सेवा भाव का सर, सबसे अधिक निस्वार्थ रूप से जो प्रदर्शन करता है वो है गोपियां, और उन गोपियों में सर्वश्रेष्ठ है श्रीमती राधा रानी। तो अभी राधा रानी के राधा रानी जो है वो एक तरह से भक्त है, सर्वोच्च भक्त है, और दूसरी तरह से वो है वो भगवान है। हम्म। ऐसे कहा गया है कि Krishna प्रेमेर विकार, ऐसे बताया गया है चैतन्य चरितामृत में। राधा रानी कौन है? ऐसे नहीं कि Krishna एक व्यक्ति है और राधा रानी एक व्यक्ति है, सही है वो, पर Krishna और राधा जो है वो वास्तव में राधा Krishna एक आत्मा दुई देह धरी अन्योन्य विलास करी, कि एक आत्मा है वो दो शरीरों में है, और फिर वो क्या करते हैं, विलास करते हैं, वो स्नेह प्रेम का स्नेह का आदान प्रदान करते हैं। तो अभी अगर भगवान किसी से प्रेम का आदान प्रदान करना चाहते हैं तो वो प्रेम के आदान प्रदान के लिए सर्वोत्कृष्ट व्यक्ति कौन है? भगवान सबसे प्रेम करते हैं, सुहृदम सर्वभूतानाम, सबसे प्रेम करते हैं, पर उनके प्रेम के आदान प्रदान के लिए सर्वोच्च व्यक्ति कौन है? तो वो भगवान ही एक दूसरा रूप लेते हैं, और भगवान ही दूसरा रूप लेते हैं, और उस रूप में वो क्या है, वो वो सबकी सबकी जो इच्छा है, अपने अपने जो प्रेम के आदान प्रदान की जो इच्छा है, से एक पराकाष्ठा के रूप में वो पूरी करते हैं। तो एक समझ है कि बहुत से लोग समझते हैं कि राधा एक व्यक्ति है और Krishna एक व्यक्ति है, और उनमें कोई भौतिक दृष्टि से रोमांटिक संबंध है, ऐसा संबंध है, पर वो बिल्कुल अलग ही संबंध है। क्या है कि राधा और Krishna वो वास्तव में एक ही व्यक्ति है। तो जो राधा तत्व अगर समझना है, गौड़ीय वैष्णव संप्रदाय में बताया गया है कि राधा कौन है?
कि वो इतनी महान भक्त है कि उनकी भक्ति Krishna को भी आकर्षित कर देती है, Krishna को भी विस्मित कर देती है। तो राधा रानी केवल एक एक स्त्री और Krishna एक पुरुष नहीं है, ये चार पहलू है उनके भक्ति में समझने के लिए। तो राधा रानी वो सर्वोच्च भक्त है जिनकी भक्ति Krishna को भी विस्मित कर देती है। मान लीजिए किसी ने कोई स्वादिष्ट व्यंजन बनाया है, हम्म, किसी ने कोई गुलाब जामुन बनाया है, कुछ मालपुआ बनाया है, कुछ बड़ा स्वादिष्ट व्यंजन बनाया है, फिर कोई खा रहा है, एक व्यक्ति खा रहा है ऐसे ही, और दूसरा व्यक्ति खा रहा है, और तो वो कहते हैं अरे ये इतना स्वादिष्ट है, इतनी स्वादिष्ट चीज मैंने आज तक कभी नहीं खाई है, और इसकी जितनी भी स्तुति करूं मैं वो कम है। जो मान लीजिए जो व्यक्ति ने बनाया है, अरे इतना स्वादिष्ट है, इसकी इतनी इसकी इतनी इतनी स्तुति आप क्यों कर रहे हो, क्या है इसमें इतना विशेष? तो मतलब क्या है, वैसे ही Krishna को लगता है कि, सुनाई दे रहा है आप सबको? कुछ डिस्टर्बेंस आ रहा था, ओके। तो Krishna को लगता है कि मुझ में इतना क्या आकर्षक है कि राधा रानी का मुझे प्रति इतना प्रेम है, इतना प्रेम है, तो क्या इतना आकर्षक है, वो खुद जानना चाहते हैं Krishna. इसलिए Krishna चैतन्य महाप्रभु बन के आते हैं। राधा भावदिति सुमिलितम नवमी Krishna स्वरूपम। तो वो सर्वोच्च भक्त है, इतना प्रेम है उनका कि वो Krishna को भी आकर्षित करते हैं। और दूसरी चीज यह है कि ऐसे ही नहीं है कि वो एक महान भक्त है, पर वो वो सबके भक्ति के स्रोत है, वह सबके भक्ति की पोषक है। लादिनी क्वारा करे भक्तेर पोषण, कहते हैं कि मतलब हम में कुछ भक्ति है, अगर हम सब कुछ भक्ति कर रहे हैं, कभी-कभी हम जप करते हैं, कीर्तन करते हैं तो हमें बड़ा आनंद मिलता है, कभी-कभी करते हैं तो लगता है ये कब खत्म होगा। कभी-कभी ऐसे होता है कि अगर हम जप कर रहे हैं तो हमारी आसानी से माला खत्म हो जाती है, हम जप कर रहे हैं मान लीजिए, और कभी-कभी ऐसे होता है कि हम माला निकालते देखते हैं 108 मणि है यहाँ पे, 1008 मणि है, ये खत्म हो ही नहीं रहा है, ऐसे लगता है। तो क्यों क्या होता है, जो जो रस है वो आपसे अपने आप नहीं आता है, वो राधा रानी की कृपा से आता है। तो इसीलिए भक्ति ये मैकेनिकल नहीं है, ये पर्सनल है। भक्ति एक यांत्रिक नहीं है, ये व्यक्तिगत है। और क्या है, हम और भगवान, हम दोनों के बीच में राधा रानी है, राधा रानी की कृपा है। सो राधा रानी के राधा रानी के कारण क्या होता है, हमारे हृदय में जो भक्ति है उसका पोषण होता है। मतलब क्या होता है, हमें रस मिलता है, हमें आनंद मिलता है। तो दूसरा पहलू है राधा रानी का। और तीसरा पहलू क्या है, वो भगवान है पर भगवान फीमेल फॉर्म में है, वो भगवान स्त्री के रूप में है। पाश्चात्य देशों में मैं जब एक बार प्रिंसटन में लेक्चर दे रहा था तो ओके, कैन एवरीवन सब म्यूट कर सकते हैं अपने आप को?
ओके, तो जब मैं प्रिंसटन में लेक्चर था तो किसी ने पूछा कि एक व्यक्ति ने, एक विद्यार्थी ने पूछा कि सब धर्मों में भगवान को पुरुष के रूप में क्यों बताया जाता है? कि वहां पे कई बार फेमिनिस्ट लोग होते हैं तो वो कहते हैं कि स्त्रियों के प्रति अत्याचार होता है, उनका दमन होता है, तो भगवान को आप, भगवान को सब लोग पुरुष के रूप में बताते हैं। मैंने कहता है कि भक्ति संस्कृति में भगवान वास्तव में पुरुष नहीं है, भगवान एक डिवाइन कपल है। भगवान दो होते हैं, राधा और Krishna, सीता और राम, लक्ष्मी और नारायण। और उतना ही नहीं है, कैसे भगवान, so God is both, God is both male and female and we are neither male nor female. कि भगवान दोनों है, पुरुष और स्त्री है, और वास्तव में हम जो है, वास्तव में हम आत्मा है। तो हम ना तो पुरुष है ना तो स्त्री है। तो जब तक हम हमारी धारणा में चले गए मैं पुरुष हूं मैं स्त्री हूं, तो हम देखेंगे अरे भगवान पुरुष है या स्त्री है। पर अगर हम समझेंगे आत्मा है, तो आत्मा के स्तर पे हम राधा Krishna के संबंध को बहुत अच्छे से धीरे धीरे समझ सक सकते हैं। और आखिरी चीज जो है इसमें बताएंगे कि राधा रानी कौन है, वह Krishna के आनंद की शक्ति का स्वरूप है। हम्म? सो लादिनी शक्ति कहते हैं उनको। लादिनी शक्ति के, लादिनी कराए Krishna आनंद। हम्म? वो लादिनी Krishna को आनंद देती है। मतलब क्या है कि Krishna को जो भी आनंद मिलता है वो राधा रानी के द्वारा मिलता है। सर्ववांछिता, वैसे राधिका अष्टक में बताते हैं कि राधा रानी ही के द्वारा Krishna के सारी इच्छाएं पूरी होती है। तो अब एक सारी इच्छाएं अगर राधा रानी के द्वारा पूरी होती है तो इसका मतलब क्या है, बाकी भक्तों की क्या जरूरत है? वास्तव में कैसे है, बाकी भक्त भी महत्वपूर्ण है। क्यों? क्योंकि बाकी भक्त जो है वह भी राधा रानी, उनको भी राधा रानी से ही भक्ति मिल रही है। और इसीलिए मतलब कुछ सेवा राधा रानी खुद करती है, कुछ सेवा राधा रानी बाकी भक्तों के द्वारा कराती है। तो ये राधा रानी का तत्व जो है वो संक्षिप्त में कि वो केवल एक, बिल्कुल एक स्त्री और पुरुष का संबंध नहीं है, वो स्वयं भगवान है एक स्त्री के रूप में, और भगवान के सर्वोच्च भक्त है, और सब भक्तों के पोषक है, और वह भगवान को आनंद देने वाली शक्ति है। अभी भगो देखते कैसे राधा रानी हमेशा Krishna की निस्वार्थ भाव से सेवा करती है। तो अभी निस्वार्थ भाव से सेवा कैसे होती है? कुछ लोग पूछते हैं कि कि राधा रानी का उल्लेख शास्त्रों में इतना क्यों नहीं है? कई शास्त्रों में है, ब्रह्म पुराण में है, ब्रह्मांड पुराण में है, ब्रह्मवैवर्त पुराण में है, कई शास्त्रों में है, पर हाँ कुछ कुछ शास्त्रों में नहीं है, क्योंकि राधा रानी जो है उनका और Krishna का संबंध गुह्य है। क्यों क्यों ये संबंध गुह्य है? क्योंकि जो राधा रानी है वह उनका जो रस है Krishna के साथ वो परकीय रस है। जो आध्यात्मिक जगत है उसमें जो भगवान और अपने भक्तों का संबंध करते हैं वो क्या होता है, वो एक लीला के रूप में होता है। तो लीला के रूप में मतलब क्या है कि भगवान वो करते हैं जो जो सबके, जिससे उनको आनंद हो और दूसरों को भी आनंद हो। तो इसलिए अभी क्या होता है, स्वकीय रस मतलब राधा रानी का से Krishna का रुक्मिणी से संबंध है, उनकी, उनका विवाह हुआ है और फिर वो, वो द्वारका में साथ में रहते हैं। अभी Krishna और राधा वो तो शाश्वत स्तर पे ही भगवान के ही दो रूप है, जैसे मैं बताया था। तो विवाह जैसा रीति जो है उसकी जरूरत नहीं है, वो हमेशा से ही साथ में है भगवान और भगवान की दिव्य शक्ति। पर एक लीला के रूप में कैसे है कि ऐसे दिखाया जाता है कि राधा रानी और Krishna का एक तरह से विवाह के रूप में संबंध नहीं है। और ये क्यों दर्शाया जाता है? This is not immoral, it is transmoral. ये अनैतिक नहीं थे, ये परनैतिक है। कुछ नैतिक चीजें होती है, कुछ नैतिक, नैतिकता से नीचे जो होता है वो अनैतिक होता है, और नैतिकता से जो ऊपर होता है वो परनैतिक होता है। परनैतिक मतलब नैतिकता के परे। तो अभी ऐसे, ऐसे दर्शाने की जरूरत क्या है कि इसकी जरूरत यह है कि राधा रानी का निस्वार्थ भाव दिखाने के लिए, कि Bhagavad-Gita के अंत में भगवान कहते हैं किस तरह से हमें सब कुछ त्याग करना चाहिए उनकी सेवा के लिए। सर्वधर्मान परित्यज्य मामेकं शरणं व्रज अहं त्वां सर्व पापेभ्यो मोक्षयिष्यामि मा शुचः। भगवान कहते हैं कि आप सब कुछ त्याग दो और मेरी शरण में आ जाओ। तो मैं एक बार Australia में था, वहां पे गीता जयंती का उत्सव था, तो मुझे वहां पे प्रवचन देने के लिए बुलाया था। और वहां पे कुछ विद्यार्थी थे, छोटे बच्चे थे, उन्होंने गीता के श्लोक याद करके वो रिसाइट कर रहे थे। तो वो इस श्लोक पे आ गए और वो इस श्लोक पे रिसाइट करे तो बोले, बोल रहे लगे वो सर्व अधर्मान परित्यज्य मामेकम शरणम व्रज। तो मैंने तभी वो ऑर्गेनाइजर जो आयोजक था उनको पूछा कि ये श्लोक जो है ये तो सर्वधर्मान परित्यज्य है, ये विद्यार्थी सर्व अधर्मान परित्यज्य क्यों गा रहे हैं? तो उसने कहा कि अरे कोई गीता का भाष्य करने वाला है, अम, कोई व्यक्ति, उसने कहा कि भगवान तो धर्म स्थापना करने के लिए आए हैं, भगवान कैसे कहे कि सर्वधर्म को त्याग दो। तो इसीलिए वास्तव में क्या होगा, जब कोई गीता कोई लिख रहा था, जैसे मैनस्क्रिप्ट उसका होता है, जो उसका गीता लिख रहा था वो, जैसे पीढ़ियों में लिखते आ रहे थे, तो क्या हो गया, कोई अ था वो कोई भूल गया लिखने के लिए। तो वास्तव में सर्व अधर्मान परित्यज्य चाहिए, पर कोई अ भूल गया था तो हम अब अ अभी वापस लगा रहे हैं। तो अभी ये पूर्णतया भ्रांत धारणा है, क्योंकि भगवान क्या बता रहे हैं कि मेरे शरण में आने के लिए अगर धर्म भी बीच में आ जाए तो आप धर्म को त्याग कर दो। सर्वधर्मान परित्यज्य माम एकम शरणम व्रज, मुझे शरण में आना, मेरी भक्ति करना, यही सर्वश्रेष्ठ धर्म है। कहते हैं कि जिस तरह से अर्जुन को लग रहा है कि अरे मेरे रिश्तेदार वहां पे है, क्या उनका संरक्षण करना, उनकी सेवा करना मेरा धर्म नहीं है? तो फिर मैं युद्ध कैसे कर सकता हूँ यहाँ पे? तो भगवान कह रहे हैं कि अगर वो उन्होंने धर्म के खिलाफ युद्ध किया है, वो खिलाफ है, तो उन तुम्हारा जो उनका धर्म है, उनकी सेवा करने का धर्म, वो त्याग दो और मेरी शरण में आ जाओ। तो मैं ये कहने का उद्देश्य क्या है कि कभी-कभी भगवान की शरण में जाने के लिए धर्म भी त्यागना पड़ता है, वो जनसाधारण धर्म त्यागना पड़ता है कभी-कभी। तो अर्जुन को अपने गुरु से युद्ध करना पड़ा, अपने पितामह से युद्ध करना पड़ा। तो यही जो तत्व है वो गोपियां दर्शाती है और वही राधा रानी दर्शाती है कि सर्वधर्मान परित्यज्य माम एकम शरणम व्रज, सब कुछ त्याग करो और Krishna की शरण में आ जाओ। तो ये कौन सा धर्म त्याग करती है गोपियां? कि साधारणतया किसी स्त्री का पुरुष संबंध होता है तो संबंध वो विवाह में बदल जाता है और फिर क्या होता है, वो स्त्री को उस पुरुष का नाम मिलता है और वो एक तरह से मान होता है उसका कि अभी आपका इन दोनों का ये संबंध है। पर राधा रानी और जो गोपियां हैं परकीय भाव में सेवा कर रही है, वो, वो इतना निस्वार्थ भाव से सेवा है कि वो Krishna की पूर्णतया सेवा करती है, पर वो Krishna से उन, उनके नाम की अपेक्षा भी नहीं करती है। तो ये जो है निस्वार्थता की पराकाष्ठा है कि ये अनैतिकता नहीं है, परनैतिकता है कि राधा रानी Krishna मुझे क्या दे रहे हैं यह नहीं सोच रही है, मैं Krishna के लिए क्या कर सकता हूं वह सोच रही है। कई बार आ, लोग मंदिर में आते हैं तो प्रभुपाद जी बोलते हैं कि हम कैसे जान सकते हैं कि हम Krishna भावना भावित है या नहीं। तो वो कहते हैं कि जब हम मंदिर में आते हैं, भगवान के सामने आते हैं, अगर हमें लगता है कि भगवान हमें पूछ रहे हैं तुम मेरे लिए क्या कर रहे हो, what are you doing for me, अगर भगवान को देख के अगर हमारे मन में ऐसे भाव आता है तो हम समझ सकते हैं कि हाँ, हमें सेवा भाव है। अगर हम वास्तव में हम Krishna भावना भावित है। पर अधिकांश लोग जब भगवान के सामने आते हैं तो वो क्या पूछते हैं, उल्टा सवाल पूछते हैं, भगवान आप मेरे लिए क्या कर रहे हो, मेरे जीवन में ये समस्या है, मैंने प्रार्थना की थी, आपने ये हल क्यों नहीं निकाला है अब तक। ऊंची आवाज में नहीं बोलेंगे वो, पर अंदर से तो ऊंची आवाज आ रही है, ये समस्या कब हल करने वाले हो, ये इच्छा की आप पूर्ति कब करने वाले हो। तो ऐसी भी भक्ति अच्छी है, कम से कम भगवान के पास तो आ रहे हैं। Bhagavad-Gita में भगवान कहते हैं कि ऐसे लोग भी सुकृति ना है, अच्छे लोग हैं, वो भगवान के पास आ रहे हैं। पर कैसे है कि जो निस्वार्थता से आता है, कि जो जो भगवान की सेवा के लिए आते हैं कि मैं आपके लिए क्या कर सकता हूँ, वह भगवान को बहुत प्रसन्न करते हैं। तो राधा रानी का ये भाव है कि मुझे भगवान से कुछ भी ना मिले फिर भी मैं उनकी सेवा करती रहूंगी। और यही भाव की पराकाष्ठा वो रासलीला में दिखती है। जब रासलीला में, रासलीला ये बहुत ऊंची लीला है, पर हम जो निस्वार्थ का भाव उस लीला में भी देख सकते हैं, उसका उस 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 दृष्टि से हम इसकी चर्चा करेंगे। तो जब Krishna अपनी मधुर बांसुरी बजाते हैं और क्या होता है, जैसे ही Krishna बांसुरी बजाते हैं, पति सुतन्वया भ्रातृ बांधवान अति बिलांघ्यते अंत्यच्युतागतः गतिविदस्तव उद्गीत मोहितः कितव योषितास कस्त्यजेन्निशि। तो गोपी गीत में बताते हैं, गोपियां गा रही है, Krishna जैसे ही हमने आपके वेणु की ध्वनि सुनी तो हम खींचे गए हमारे घरों से, सब कुछ छोड़ के हम आ गए। तो यहाँ पे वो कहते हैं उद्गीत मोहिता, कि आपके जो वेणु का गीत है वो इतना बहुत ऊंचा था। तो मान लीजिए अगर कोई कोई म्यूजिकल परफॉर्मेंस कर रहा है, कोई मान लीजिए कोई सितार बजाता है, कोई आधुनिक गिटार गिटार भी बजाता है, और उसके बाद में वो पूछ वो पूछते कैसा था परफॉर्मेंस, कैसा था ये संगीत, बहुत ऊंचा था। देखिए आप आप ये प्रशंसा कर रहे हो या निंदा कर रहे हो? तो गोपियां जब गा रही है, साधारणतः हम अगर वेणु की वेणु के ध्वनि सुनते हैं तो मधुर होती है, पर यहाँ पे गोपियां क्या कह रही है, उद्गीत, आपका जो वेणु का गीत है बहुत ऊंचा था। तो ऊंचा क्यों कह रही है, मधुर क्यों नहीं कह रही है यहाँ पे? वो ऊंचा इसलिए कह रही है कि वो इतना ऊंचा था कि हमारे कान और कुछ भी नहीं सुन सके। दुनिया वाले कह रहे थे कि तुम कहाँ जा रहे हो, अभी मत जाओ, पर किसी को हम नहीं सुन सके और सीधा सब कुछ छोड़ के वो Krishna के पास आ गई। और जब वो Krishna के पास आई तो वो उनका सब कुछ छोड़ के Krishna के पास आना, यह वास्तव में उनके निस्वार्थ भाव का लक्षण है, निस्वार्थता का लक्षण है वो। और फिर कैसे है, जब वो वहां पे आ जाती है तो Krishna उनके साथ थोड़े खेलते हैं और फिर कहते हैं क्यों आए हो यहाँ पे, आप, आप ये आप ये वृंदावन के जंगल का सौंदर्य रात को देखने के आए हो तो देख लिया है, अभी आप जा सकते हैं। कहते नहीं Krishna आपने बुलाया था इसलिए हम आए हैं। तो थोड़ी बातचीत होती है उनके बीच में और फिर Krishna उनके साथ नृत्य करने लगते हैं। रासलीला मतलब आप सबने चित्र देखा होगा, Krishna गोपियों के साथ नृत्य कर रहे हैं।
और अभी ऐसे बताया गया है कि क्या होता है कि जब Krishna गोपियों के साथ नृत्य कर रहे होते हैं तो गोपियां गर्वित हो जाती है, और जब वो गर्वित हो जाती है तो Krishna उनको छोड़ के चले जाते हैं। अभी ये एक तरह से सत्य है, पर जो सत्य होता है उसके कई स्तर होते हैं और कभी-कभी वही चीज हम अलग-अलग स्तरों पे देख सकते हैं। तो आनंद वृंदावन चंपू ये एक बहुत ही मधुर और सुंदर ग्रंथ है जो हमारे आचार्य, हमारे परंपरा में कवि कर्णपुर नाम के महान आचार्य उन्होंने लिखा है। तो वो उस ग्रंथ में बताते हैं कि वास्तव में गोपियों के मन में क्या हो रहा था। जब गोपियां सब Krishna के साथ नृत्य कर रही थी रासलीला में, तो वो बड़े प्रसन्न थे, बड़े संतुष्ट थी कि Krishna हमारे साथ नृत्य कर रहे हैं। पर तब वो गोपियों ने सोचा कि Krishna हम सबके साथ है, इससे दुनिया को लगेगा कि हम सब की भक्ति बिल्कुल एक समान है Krishna, क्योंकि Krishna हम सबके साथ है। पर ये सत्य नहीं है। हम सब की जो भक्ति है वह उतनी नहीं है जितनी राधा रानी की भक्ति है, जितनी राधा रानी की भक्ति है। तो हमें दुनिया को दर्शाना चाहिए कि राधा रानी की भक्ति कितनी है। और इस सेवा भाव से ये देखिए कितना कितना विशेष है ये। सब भक्तों को Krishna का संग है एक तरह से। अगर हम गोपियों को स्त्री और Krishna को पुरुष न देखकर अगर हम भक्त और भगवान के रूप में देखेंगे तो सब गोपियों के पास के पास अभी Krishna का संग है। पर वो क्या सोच रहे हैं, वो एक दूसरे के बारे में सोच रहे हैं, वो राधा के, राधा रानी के बारे में सोच रहे हैं। वो कहते हैं कि दुनिया को ये नहीं लगना चाहिए कि हम सब एक समान है, राधा रानी हम सबसे बहुत महान भक्त है। तो जैसे आ, कोई प्रवचन है हो रहा है और कोई वरिष्ठ भक्त आ गए और वो सबके साथ नीचे बैठ जाते हैं, तो बाकी वो बोलते नहीं नहीं आप इस, आप इस आसन पे बैठिए, आप इस यहाँ पे बैठिए। तो सब भक्त चाहते हैं कि कोई विशेष भक्त हो तो उनको विशेष आदर दे। तो उसी, उसी तरह से सारे, सारी गोपियां चाहती है कि Krishna, राधा रानी की जो विशेष भक्ति है, अद्वितीय भक्ति है, उसका विशेष आदर मिले। तो इसीलिए वो एक तरह से दिखावा करती है कि वो गर्वित हो गई है। और जब वो इस तरह से दिखावा करती है कि वो गर्वित हो गई है, तो उससे नाराज होकर Krishna वहां से चले जाते हैं और Krishna राधा के साथ चले जाते हैं, राधा रानी के साथ चले जाते हैं। और वो जब अभी रासलीला चल रही होती है, उसमें से Krishna बाकी सब गोपियों से अदृश्य हो जाते हैं और राधा रानी को वहां से निकालने के लिए जाते हैं। और सब गोपियां नृत्य कर रही है, अचानक देखते Krishna कहाँ चले गए और कहीं भी दिखते नहीं। तो Krishna तेजी से निकल जाते हैं वहां से, एक तरह से अदृश्य हो जाते हैं। तो अभी राधा रानी जब देखती है कि Krishna केवल मेरे साथ है, तो उनको बड़ा आनंद होता है कि Krishna मुझे इतना स्पेशल मानते हैं कि वो मेरे साथ है अभी। और जब इस तरह से वो सोच रहे होते हैं कि उनको बड़ा आनंद हो रहा है कि तभी पर अचानक उनके मन में दूसरा विचार आ जाता है। राधा रानी सोचती है कि इस समय कि मैं तो खुश हूं, पर बाकी सब गोपियां इतन, क्या हालत होगी उनकी, कितने कितने हताश हो गए होंगे वो, कितने उद्विग्न हो जाए, किस परिस्थिति में हो गए वो। मैं उनके दुख का कारण कैसे बन सकती हूँ? How can I enjoy Krishna for myself alone? मैं कैसे Krishna का भोग अकेले कर सकती हूँ? Krishna का संग सबको मिलना चाहिए। तो मान लीजिए कोई इसका उदाहरण हम दे सकते हैं कि मान लीजिए कि कोई बहुत वरिष्ठ भक्त है, हमारे गुरु महाराज है या उनके गुरुदेव के स्तर पर कोई वरिष्ठ भक्त है, और वो किसी कार्यक्रम के लिए आए हुए हैं और हजार लोग वहां पे कार्यक्रम के लिए आए हैं या कोई बड़ी संख्या में लोग आए हैं और सब बड़े उत्सुक हैं, और तभी वो आते हैं और वहां पे कोई वरिष्ठ भक्त है, कोई वहां पे जो सबसे वरिष्ठ भक्त उस समुदाय में है, उनको बुलाते हैं कि मुझे तुमसे कुछ बात करनी है। और वो कहते हैं कि मैं तुम्हारे साथ समय बिताना चाहता हूं अभी, हम Krishna कथा साथ में करें एक दूसरे के साथ, मैं प्रवचन नहीं दूंगा। तो एक तरह से वो उस भक्त के लिए बड़ी विशेष बात है कि मेरे गुरुदेव या वरिष्ठ भक्त मेरे साथ समय बिताना चाहते हैं, पर साथ साथ वो उनको उसका बड़ा आनंद होगा, पर उसके साथ साथ क्या उनमें दूसरा विचार यह होगा कि अरे सारे भक्त यहाँ पे आए हैं, सारे भक्त भी उनका संग चाहते हैं। तो वो खुद का खुशी नहीं चाहते हैं, खुद की चाहे खुद के खुशी से उनकी कृतज्ञता है, पर साथ साथ वो चाहते हैं कि बाकी को बाकी को भी संग मिले। तो वो इसी तरह से राधा रानी सोचती है कि बाकी सबको भी Krishna का संग मिलना चाहिए। तो इसीलिए क्या करती है राधा रानी, धीरे धीरे बहाने करने लगती है। राधा रानी अभी राधा Krishna राधा रानी को तेजी से वृंदावन के जंगल में अंदर लेके जा रहे हैं और राधा रानी अलग अलग बहाने करती है कि थोड़ा धीरे हो जाए। वो कहती है Krishna वो फूल इतना सुंदर है, क्या फूल आप मुझे दे सकते हो? और जब राधा रानी ऐसे बोलती है ठीक है Krishna बहुत फूल तो बहुत ऊंचा है, तो Krishna अपना हाथ ऊपर करते हैं और उसको निकालने का प्रयास करते हैं और उसमें थोड़ा समझ आता है। फिर बाद में Krishna थोड़ा कूद के वो फूल को लेते हैं और फिर वो थोड़ा और आगे जाते हैं और राधा रानी कहती है ये भी फूल कितना सुंदर है ना। तो वहां पे अभी Krishna वापस कूदते हैं पर वो तो फूल तो बहुत ऊंचा है तो पहुंचते नहीं है। तो Krishna कहते हैं तो बहुत ऊंचा है, नहीं नहीं मुझे फूल चाहिए, कृपया आप ये फूल मुझे दे दो। तो इस तरह से वो कहती है। तो फिर बाद में क्या करते हैं, Krishna राधा रानी को उठा लेते हैं और तुम ये फूल लो, और वहां पे वो फूल ले लेती है फिर। और अभी ये क्या कर रही है Krishna, वास्तव में राधा रानी अलग अलग तरह से बहाने कर रही है जिससे कि Krishna और वो बाकी गोपी से दूर जो जा रहे हैं वो धीरे धीरे जाए, ताकि गोपी बाकी गोपियां ढूंढते ढूंढते उनके पास आ जाए। और फिर राधा रानी कहती है Krishna से कि हम थोड़ा रुक जाते हैं, मैं थक गई हूँ थोड़ा, हम तेजी से जा रहे थे, पहले नाच रहे थे, अभी चल रहे हैं, तो रुक जाते हैं, तो थोड़ी देर रुक जाते हैं, फिर वापस Krishna चलो अंदर जाते हैं और हम जंगल में जाते हैं, और तो जा रहे होते हैं। फिर बाद में राधा रानी देखते हैं कि हम इतना इतना अंतर अभी आ गए हैं, तो अभी हम कैसे कैसे गोपियां ढूंढेंगी मुझे, ढूंढ पाएगी हमको। तो इसलिए वो कहते हैं Krishna अभी मैं बहुत थक गई, मैं चल भी नहीं सकती अभी। तो जब राधा रानी इससे से कहती है तो उनकी पूरा इस कहने का विचार क्या होता है, कहने का इरादा क्या होता है, उद्देश्य क्या होता है कि सारी गोपियां वहां पे आ सके उनके साथ। पर तभी Krishna अचानक एक तरह से क्रुद्ध आवाज में कहते हैं, तुम तो एक रानी जैसी हो, पर दुर्भाग्य से क्योंकि ये जंगल है, थोड़े क्रोधित, तुम रानी हो पर ये तो जंगल है यहाँ पे, इसीलिए मैं कोई तुम्हारे लिए पालकी नहीं ला सकता, तो ऐसे करो तुम तुम मेरे कंधों पे बैठ जाओ, मैं तुमको उठा के ले जाऊंगा। और जब राधा Krishna ऐसे कहते हैं तो कभी क्या होता है, जो व्यक्ति जो बोल रहा है वो वचन एक होते हैं, पर उनकी जो ध्वनि होती है, उनका जो टोन होता है, उनकी जो बोलने की पद्धति होती है कुछ अलग होता है। तो कोई मान लीजिए पत, पत्नी अपने पति से कहती है कि तुम मुझसे प्रेम नहीं करते, तुम मुझसे, तुम्हारा मेरे प्रति कोई स्नेह नहीं है। और पति क्रोध में कहता है I love you. तो अभी वो कह रहा है एक चीज बोल रहा है, वचन शब्द एक बोल रहा है, पर जो ध्वनि है कुछ और कह रही है। तो तो जो है, तो राधा जब सुनती है तो अचानक वो Krishna की ओर देखती है कि Krishna ऐसे क्या हो गया। तो Krishna क्रोध हो जाते हैं और वो देखते हैं कि Krishna अदृश्य हो गए। और तभी मान लीजिए राधा रानी के हृदय पे से एक बिजली गिर गई हो क्या, वो समझ वो समझती क्या है, Krishna Krishna ने सोच लिया है कि कि मैं मैं भी गर्वित हो गई हूँ, और मैं गर्वित हो गई हूँ इसलिए मैं उनका, उनसे इतनी मांग कर रही हूँ। जैसे कोई कुछ लोग कहते हैं वो खुद को बहुत एंटाइटल्ड मानते हैं, इंग्लिश में एंटाइटल्ड मतलब सोचते हैं कि सब कुछ मेरा हक है, मैं तुम्हारे साथ हूँ, तुम्हें ये देना चाहिए, मुझे वो देना चाहिए, वो देना चाहिए, वो देना चाहिए। कि वो तो ऐसे क्या Krishna ने ऐसा सोचा कि मैं एंटाइटल्ड हो गई हूँ अभी, मैं इतना मांग रही हूँ इसलिए Krishna मुझे गर्वित समझ के मुझे छोड़ के चले गए। तो तभी राधा रानी इतनी विचित्र हो जाती है, तो वो ऐसे एक तरह से कवि कर्णपुर बताते हैं कि वो एक कल्पना कर रही है कि Krishna उनके सामने ही कहीं अदृश्य रूप में है और वो Krishna से बात कर रही है और Krishna जवाब दे रहे हैं और उनमें बातचीत हो रही है। तो एक तरह से ये क्या है, एक दिव्योन्माद है। उन्माद मतलब पागलपन और दिव्य मतलब कोई साधारण बीमारी नहीं है, ये दिव्य पागलपन है। उस पागलपन में हम भगवान भगवान को महसूस कर रहे हैं।
तो तभी क्या होता है, राधा रानी कहते Krishna आप मुझे छोड़ के क्यों चले गए? तो Krishna कहते हैं तुम गर्वित हो गई थी और मुझे गर्व पसंद नहीं है। तो राधा रानी कहते नहीं, नहीं मैं गर्वित नहीं हुई थी, मुझे सिर्फ बाकी गोपियों की चिंता थी, इसीलिए मैं रुकने को कह रही थी ताकि वो हमें ढूंढ पाए। तो Krishna कहते हैं कि मैं तुम्हारे साथ समय बिताना चाहता था, तो तुम मेरी योजना में व्यत्यय क्यों ला रही हो? Krishna नहीं नहीं, मैं, मैं बड़ी आनंदित हूं कि आप मेरे साथ समय बिताना चाहती हो, पर मैं सोच रहे थे कि बाकी गोपियां कितनी दुखी होगी, तो इसीलिए मैं सोचा कि आपका संग उन्हें भी मिल जाए। तो जो मेरी योजना में व्यत्यय डालते हैं वो मुझे पसंद नहीं है। तुमने मेरी योजना में व्यत्यय डाला, अभी तुम, यही तुम्हारी सजा है कि तुम अकेले रहो। तो, तो राधा रानी कहते नहीं Krishna, आपके बिना मैं रह नहीं सकती, मैं जीवित नहीं रह पाऊंगी, कृपया आ जाओ आप। तो तभी Krishna कहते हैं बाकी सारी गोपियों के साथ भी तो मैं नहीं हूं, वो जीवित है, तुम भी जी लोगे वैसे। तो राधा रानी कहती है नहीं नहीं Krishna, वो सब गोपियों को कम से कम एक दूसरे का तो संग है, वो एक दूसरों के संग से उनको सांत्वना मिलेगी, मैं बिल्कुल अकेली हूं, मैं तुम्हारा विरह सहन नहीं कर पाऊंगी, कृपया आ जाओ। वो याचना कर रही है, कृपया आ जाओ। अचानक उनको लगता है कोई आवाज नहीं है वहां पे, कोई आवाज नहीं आ रही प्रतिकार में, और वो समझ जाती है कि Krishna चले गए। और जब Krishna चले गए ऐसा समझ जाती है तो वहीं पे वो मूर्छित हो जाती है। कवि कर्णपुर कहते हैं वास्तव में राधा रानी मूर्छित नहीं होती है, मूर्छा देवी, जो देवी व्यक्ति को बेहोश करती है, मूर्छित करती है, वो देवी आके राधा रानी का जीवन बचाती है। अभी राधा रानी तो सनातन है, पर लीला के रूप में से बताया जा रहा है कि Krishna के विरह का दुख इतना था कि राधा रानी का देह वो स-, वो, अ, वो सहन भी नहीं कर सकता था। तो, तो क्या होता है, हम सबके शरीर और मन की कुछ दर्द करने की क्षमता है, और जब दर्द उससे बहुत ज्यादा हो जाता है तो मान लीजिए किसी का एक्सीडेंट हो जाता है, वो तेजी से एक जगह से वो कार से फेंके जाते हैं और कहीं गिर जाते हैं और स-, सिर गिर जाता है, हाथ पैर टूट जाते हैं, तो तभी क्या होता है, व्यक्ति बेहोश हो जाता है। तो क्यों? क्योंकि दैट, वो that is the body's defence mechanism, वह शरीर का खुद को संरक्षण करने का एक, अ, योजना है जिससे कि इतना दर्द ना हो कि वो व्यक्ति सहन न कर पाए, तो चेतना चल जाती है। तो मूर्छा देवी वहां पे राधा रानी के जीवन को बचाने के लिए, उनके संरक्षण के लिए वहां पे आ जाती है।
और फिर तभी क्या होता है, तभी वो मूर्छित हो गई है और सारी गोपियां ढूंढते ढूंढते आती है। तो गोपियां जो है वो ढूंढ रही है, वो एक तरह से क्या है, वो एक ट्रांसेंडेंटल डिटेक्टिव है। वो डिटेक्टिव मतलब क्या है, कहीं गुनाह हुआ है, कहीं छुपा हुआ है, उसका ढूंढना है। तो वो ढूंढ रही है, अच्छा यहाँ पे कुछ हमें पद के चिन्ह दिख रहे हैं, यहाँ पे दोनों एक ही पद के चिन्ह है, यहाँ पे एक पद चिन्ह जो है बहुत नीचे गया है। तो वो क्या क्या हो रहा है वो सोच रही है, समझ रही है, बातचीत कर रही है और आगे बढ़ रही है। और कुछ कुछ गोपियों को थोड़ा दुख होता है कि थोड़ा थोड़ा नकारात्मक भाव होता है कि ये कौन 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 ये स्पेशल गोपी है, विशेष गोपी जिसके साथ Krishna चले गए। पर जब सारी गोपियां वहां पे आ जाती है और Krishna यहाँ पे राधा रानी गिरी हुई है मूर्छित होके, तो जब वो देखती है तो सारी गोपियां वहां पे आ जाती है, चिंतित हो जाती है। तो एक गोपी पास, पास में ही कोई झरना होता है, वहां से थोड़ा पानी लेके आती है, राधा रानी पे, के मुंह पे पानी छिड़कती है, फिर राधा रानी होश में आ जाती है और सब गोपियां देखती क्या पूछती क्या हो गया, तो राधा रानी वर्णित करती है क्या हुआ। और जो भी गोपियों के मन में थोड़ा नकारात्मक भाव जाता है, जब सुनती है कैसे राधा रानी ने Krishna के लिए, राधा रानी ने हमारे लिए Krishna का संग त्याग दिया, तो वो समझ जाते हैं कि राधा रानी कितनी महान भक्ति है। कि महान भक्ति मतलब कहने के भगवान मेरे मेरे लिए, मैं भगवान के लिए मैं दुनिया की परवाह नहीं करूंगा। नहीं, महान भक्ति मतलब भगवान मेरे लिए है, मैं भगवान के लिए हूं, पर भगवान सबके लिए भी है और सब भी भगवान के लिए है। तो ये राधा रानी का निस्वार्थ प्रेम का भाव देखकर सारी गोपियां, राधा रानी वहां सारी सारी गोपियां जो भी उनको नकारात्मक भाव चला जाता है, वो राधा रानी सबका हृदय जीत लेती है। फिर बाद में सारी गोपियां ढूंढते ढूंढते वो देखते हैं कि हमें जंगल में तो Krishna दिखने नहीं वाले हैं। वो जंगल में इतना अंदर चली जाती है कि वहां पे बिल्कुल पूरा अंधकार होता है, गोपी अपना हाथ भी सामने देख नहीं पाएगी, इतना अंधकार होता है। और सोचते यहाँ पे Krishna हो गए भी तो हम ढूंढ नहीं पाएंगे। तो पुनः वो जंगल से बाहर आती है और फिर यमुना के तट पे बैठती है और यमुना के तट पे उन्होंने Krishna के साथ अनेक लीलाएं की है। वो लीलाओं का स्मरण करते हुए वो गोपी गीत गाती है। और जब साथ में सब मिलके वो गोपी गीत गाती है तो क्या होता है, Krishna पुनः उनके सामने प्रकट हो जाते हैं, Krishna पुनः उनके साथ आ जाते हैं। तो यह जो है एक स्तर पे बहुत ऊंची लीला है, पर ये निस्वार्थ सेवा भाव की शिक्षा है वह हम सब के लिए बहुत महत्वपूर्ण है। तो राधा रानी जो है, जो सारे भक्त है, जो विशेष भक्त को विशेष आदर देना चाहते हैं, और जो विशेष भक्त है वो खुद के विशेषता में आनंद नहीं लेते हैं, वो बाकी सब भक्तों को भी आनंद देना चाहते हैं। यह निस्वार्थ भाव है, वही एक तरह से भक्तों के संग को दिव्य बनाता है। इस दुनिया में बहुत से संघ है, सब क्रिकेट फैंस हो गए उनका एक संघ है, कोई एक पॉलिटिकल पार्टी के लोग हैं उनका एक संघ है, तो अलग-अलग प्रकार के संघ इस दुनिया में होते हैं।
पर भक्तों के संग की विशेषता क्या होती है? भक्तों में निस्वार्थ सेवा भाव होता है। हम भौतिक चेतना में हैं या आध्यात्मिक चेतना में हैं, ये कैसे समझ सकते हैं हम? कई कई मार्ग है हमें कि कैसे अगर हम किसी व्यक्ति से मिलते हैं और जब इस व्यक्ति को देखते हैं और सबसे पहले हमारे मन में सवाल आता है, ये व्यक्ति मेरे लिए क्या कर सकता है? अगर वो सवाल आता है तो मतलब हम भौतिक चेतना में। और अगर वो व्यक्ति जैसे हम देखते हैं और हमारे मन में सवाल आता है, मैं इसके लिए, इनके लिए क्या कर सकता हूं, तो वो आध्यात्मिक चेतना है। सेवा भाव जो है वो आध्यात्मिक चेतना है। तो इस दिव्य रास लीला में भी राधा रानी हमें ये सेवा भाव सिखा रही है। न केवल भगवान के प्रति सेवा, पर भगवान के भक्तों के प्रति सेवा, न केवल वरिष्ठ भक्तों के प्रति सेवा, पर जो हमसे एक तरह से कोई भी हमसे कनिष्ठ नहीं है, कौन कितना प्रगतिशील भक्त है किसी को पता नहीं है, पर बाह्य दृष्टि से जो हमसे कनिष्ठ है उनकी भी सेवा करना, ये राधा रानी दिखा रही है। ये राधा रानी का सेवा भाव है। और यही अगर हम हम भी हमारे हृदय में अगर राधा रानी की कृपा से हम जागृत करने का प्रयास करते हैं, इसका अनुशीलन करते हैं, तो हम भी भक्ति में बहुत प्रगति करेंगे। तो मैं दो दो पॉइंट्स के साथ अंत करूंगा। पहला पॉइंट ये कि कि जो भक्तों का संग कितना महत्वपूर्ण है, कि कभी हम सोचते हैं कि मैं यहाँ पे भौतिक जगत में हूँ और एक दिन मैं शुद्ध हो जाऊंगा और आध्यात्मिक जगत में चला जाऊंगा। तो कैसे है ये? ऐसे है कि मान लीजिए कोई हेलीकॉप्टर है, हेलीकॉप्टर जिस जगह से है वहीं से सीधा ऊपर चला जाता है, उस ऊपर उठ सकता है। पर हमारी आध्यात्मिक आध्यात्मिक प्रगति है वो हेलीकॉप्टर जैसे नहीं होती है, वो एक एयरप्लेन जैसी होती है, हवाई जहाज जैसी होती है। मतलब क्या कि अभी हवाई जहाज तुरंत ऊपर नहीं उठता है, साधारण हवाई जहाज, हवाई जहाज को जमीन पर चलना पड़ता है, बड़ा रनवे लगता है, और जमीन पर चलते हुए वो वो एक रफ्तार, एक गति प्राप्त करता है और फिर वो टेक ऑफ करता है, उड़ जाता है। तो इसी तरह से जो हमारे जीवन में निस्वार्थ भाव है वो अचानक भगवान के प्रति निस्वार्थ भाव नहीं आएगा। हम हेलीकॉप्टर की तरह उठ नहीं सकते। हमें जो निस्वार्थ सेवा भाव है वो जमीन पे ही टेक ऑफ करना है, जमीन पे टेक ऑफ करना है, जमीन पे ही मतलब मोमेंटम गैदर करना है, जमीन पे ही हमें रफ्तार प्राप्त करनी है। मतलब क्या है, हमारी जिस परिस्थिति में है उसमें हमें सेवा भाव दर्शाना है, उसमें हमें सेवा करनी है। और हम कहेंगे कि मेरे साथ जो भक्त है, जो परिवार वाले, जो भक्त है वो मेरी सराहना नहीं करते हैं, भक्त जो परिवार वाले हैं वो भक्ति नहीं कर रहे हैं, पर कोई बात नहीं है।
आ, ऐसे नहीं है कि हमें सेवा करने के लिए दूस, दूसरा किस तरह से बर्ताव कर रहे हैं वो उतना महत्वपूर्ण नहीं है। ऑफ कोर्स अगर कोई अगर कोई अब्यूजिव है, कोई शोषण कर रहा है तो उनसे दूर रहना है, पर साधारणतया हर व्यक्ति की सेवा करके हम सेवा भाव हमारे हृदय में जागृत कर रहे हैं और वो सेवा भी इतना जागृत हो रहा है उतना हमारा हमारा जो हवाई जहाज है वो रफ्तार पकड़ रहा है। और जब रफ्तार पकड़ेगा तो जब वो रफ्तार पकड़ेगा तो धीरे धीरे वो बढ़ेगा और फिर हवा में उड़ जाएगा। तो इस तरह से भक्तों के संग में निस्वार्थ सेवा भाव हम जागृत करेंगे तो वही उसी तरह से हम राधा रानी का जो सेवा का भाव है वह हमारे जीवन में हम, हम जागृत कर रहे हैं। और यही राधा रानी की हम सब पे कृपा हो सकती है कि वो सेवा भाव हमें हमारे हृदय में आ जाए। और दूसरा एक पॉइंट, मैं अभी कुछ समय पहले एक श्री वैष्णव मित्र है उससे बात कर रहा था, तो वो कह रहा था मुझे कि ये आप हरे कृष्णा वाले सब कुछ गलत करते हो। मैं क्या मतलब है? उसने कहा कि तुम जब Krishna का उल्लेख करते हो तो कुछ भी उनके आदर पूर्वक नहीं करते, श्री Krishna नहीं बोलते, भगवान Krishna नहीं बोलते, इंग्लिश में लॉर्ड Krishna भी नहीं बोलते, Krishna बोलते। पर जब राधा के बारे में बात करते हो तो आप राधा नहीं बोलते, श्रीमती राधा रानी बोलते हो। तो आप Krishna का आदर नहीं कर रहे हो, राधा का इतना आदर कर रहे हो, ऐसे क्यों है? तो मैंने कहा ऐसी बात नहीं है, वास्तव में प्रभुपाद जी ने, प्रभुपाद जी Krishna का इतना आदर करते थे कि Krishna के, Krishna को संबोधित करने के लिए प्रभुपाद जी ने एक नया शब्द ही बनाया इंग्लिश में, सुप्रीम पर्सनालिटी ऑफ गॉडहेड, जो परम पुरुषोत्तम भगवान है। अभी सुप्रीम पर्सनालिटी ऑफ गॉडहेड को हिंदी में ट्रांसलेट करना भी इतना आसान नहीं है कि भगवत धाम के परम पुरुष हम कह सकते हैं, हम्म, कि प्रभुपाद जी Krishna का बड़ा आदर करते थे। पर प्रभुपाद जी का भाव क्या था कि हमारा सब, हम सबका Krishna के साथ एक व्यक्तिगत संबंध हो, लाइक अ फ्रेंड। तो इसीलिए प्रभुपाद जी जब बात करते थे, Krishna विल हेल्प यू. एक भक्त बता रहे थे मुझे, मैं कुछ समय पहले America में था, कि प्रभुपाद जी ने उनसे कहा कि आप एक मैगजीन चालू कर दो। तो उन्होंने कहा कि प्रभुपाद आज तक मैगजीन पढ़ने के अलावा मैंने कुछ किया ही नहीं है, मैं मैगजीन कैसे चालू करूं? प्रभुपाद जी बोले आप तुम ट्राई करो, Krishna तुम्हें मदद करेंगे। तो वो बता रहे थे कि जब हम प्रभुपाद जी के साथ थे ऐसा लगता था कि Krishna एक वास्तव में व्यक्ति है जो हमारी मदद करने आ जाएंगे अगर हम उनकी सेवा करेंगे तो। तो Prabhupada wanted us to have a very personal and real relationship with Krishna. इसीलिए प्रभुपाद जी अभी Krishna को संबोधित करने के लिए कभी लॉर्ड वगैरह ऐसे यूज नहीं, भगवान या श्री Krishna कभी कभी इस्तेमाल नहीं करते, और हम भी भक्त Krishna ऐसे ही बोल देते हैं। पर क्या है, कई बार जो, तो इसके विपरीत, तो ये अनादर का नहीं है, this is not a sign of disrespect, this is a sign of intimacy, of closeness. ये अनादर का लक्षण नहीं है, ये नजदीकता का लक्षण है। और जो रा-, अभी रा-, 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 राधा के बारे में श्रीमती राधा रानी क्यों बोलते हैं प्रभुपाद जी? क्योंकि क्या है, कई बार जो राधा का Krishna के साथ संबंध है उसको लोग भौतिक और अनैतिक मान लेते हैं। एक पुरुष और स्त्री का ये संबंध है और न केवल पुरुष और स्त्री का संबंध है, ये, ये विवाह के बाहर है तो ये अनैतिक संबंध है। तो उससे राधा, राधा रानी, रा, जो राधा रानी का जो के बारे में लोगों लोग के बारे में लोगों के मन में धारणा होती है, कभी का-, काफी गलत हो सकती है। तो इसीलिए प्रभु, प्रभुपाद जी तत्व के रूप में काफी स्पष्ट करते हैं कि राधा रानी का, राधा रानी का स्तर क्या है, पर वो उनके संबोधित करने में ही उन्होंने डबल ऑनरिफिक डाला है कि न केवल राधा पर राधा रानी, और न केवल राधा रानी पर श्रीमती राधा रानी। तो इस तरह से जो रा-, Prabhupada is protecting us from being misled by misconceptions about Radharani. तो ये श्रीमती राधा रानी बोल के प्रभुपाद जी हमें संरक्षित कर रहे हैं कि राधा रानी के बारे में गलत धारणाओं के द्वारा हम गुमराह न हो जाए। तो ये प्रभुपाद जी की कृपा है। तो इस तरह से जो प्रभुपाद जी ने है ये, ये वैष्ण-, गौड़िया वैष्णव संप्रदाय में जो दिव्य राधा रानी और Krishna उनका जो दिव्य संबंध है, उनके बारे में हम सबको जो गौड़िया शास्त्रों में बताया गया है, भगवत शास्त्र भक्ति शास्त्र में बताया गया है, उन सब का हमें ज्ञान प्राप्त करने का मौका दिया है। आज उनकी ही कृपा से हम Radhashtami मच-, मना रहे हैं। हम सब शायद धार्मिक परिवार से हो गए इसके पहले, पर हम जन्माष्टमी मनाए गए, रामनवमी मनाए गए, पर हम ऐसे कितने लोग Radhashtami मनाते थे पहले। पर जब हम प्रभुपाद जी के स-, संग में आते हैं, उनके संस्था में आते हैं, तो पता चलता है कि राधा रानी का क्या विशेष महत्व है हम सबके जीवन में, उनकी कितनी महत्व, कितना उनका महत्व है कि राधा रानी की कृपा से ही हमारा हृदय संतुष्ट होगा, हमारे, हमें जो हायर टेस्ट है, ऊंचा रस मिलेगा भक्ति में, और उनकी ही कृपा से हम भगवान को संतुष्ट करके भगवान के सानिध्य में जा सकते हैं, भगवान की प्राप्ति कर सकते हैं। ये राधा रानी की परम महिमा है। तो सारांश में आज मैंने <clears throat> तीन या चार, चार पॉइंट्स की चर्चा की मेनली। सबसे पहले हमने देखा कि कैसे राधा रानी का क्या विशेष स्तर है। वो केवल एक स्त्री और Krishna या पुरुष नहीं है। जो गौड़ीय संप्रदाय में राधा रानी का जो स्तर बताया है उसके मैंने चार पहलू बताए हमने कि राधा रानी इतनी स-, सर्वश्रेष्ठ भक्त है कि उनका प्रेम Krishna को भी विस्मित कर देता है। और न केवल वो सर्वश्रेष्ठ भक्त है पर वह सबके भक्ति का स्रोत है, सबके भक्ति का पोषक है। न केवल सबके भक्ति का पोषक है, वह वह वास्तव में भगवान ही है स्त्री के रूप में।
और चौथा कि वो भगवान की लादिनी शक्ति है, अंतरंगा शक्ति है जो भगवान को सब आनंद देती है। तो जो भी भगवान को आनंद देता है वो राधा रानी की कृपा से ही वो उनको आनंद दे पा रहा है। तो ये राधा रानी की बहुत ही विशेष स्तर है, हमने सबसे बड़ी चर्चा की। और शुरुआत में निश्चित की थी, हम सब जो बहुत ही बहुत सी चीजें हम जीवन में चाहते हैं, पर जो महत्वपूर्ण चीजें हैं अगर वो हम भूल जाएंगे हमारे मन के कारण, तो फिर हम संतुष्ट नहीं हो पाएंगे। तो वास्तव में संतुष्टि जो आती है वो चीजें प्राप्त करने से नहीं आती है, वो सेवा भाव से आती है। तो राधा रानी ये सेवा भाव सर्वोच्च रूप में दर्शाती है। और उसके संदर्भ में हमने वो राधा रानी के सेवा भाव में दो चीजें देखी, कैसे कि सर्वधर्मान म्यूट एवरीवन। तो राधा रानी जो है वो सर्वोच्च सेवा भाव दर्शाती है और निस्वार्थ सेवा भाव दर्शाती है। किस तरह से कि परकीय रस मतलब भगवान को सब कुछ दे रही है और उनसे भगवान के उनके नाम की भी अपेक्षा नहीं कर रही है। ये निस्वार्थ भाव का एक तरह से बहुत ही ऊंचा स्तर है। और हाँ, वही निस्वार्थ भाव वो रासलीला में दिखाती है। प्रभुपाद जी कहते हैं निस्वार्थ भाव मतलब हम भगवान के पास जाएंगे तो ये नहीं कहेंगे कि आप मेरे लिए क्या कर रहे हो, पर मैं आपके लिए क्या कर रहा हूँ। और न केवल मैं आपके लिए क्या कर रहा हूँ, पर उसके साथ साथ मैं बाकी भक्तों के लिए भी क्या कर रहा हूँ। तो राधा रानी रासलीला में गोपियां और राधा रानी गर्वित नहीं होती है, वो एक तरह का एक, एक स्तर पे समझ है, उसके और ऊंचे स्तर पे समझ है कि गोपियां गर्वित होने का दिखावा करती है जिससे कि राधा रानी का विशेष स्तर दुनिया को पता चले, और राधा रानी गर्वित होने का दिखावा करती है जिससे कि बाकी सब गोपियों को Krishna का संग मिल सके। और इससे Krishna दोनों चले जाते हैं, दोनों से Krishna चले जाते हैं तो वो दुख में दोनों साथ में आ जाते हैं, सा, सारे बाकी गोपियां और राधा रानी साथ में आ जाती है। और जब साथ में Krishna की याचना करते हैं तो फिर Krishna पुनः प्रकट हो जाते हैं। और यही हमारे भक्त के संग में भी होना ये होगा। तो भक्त का संग वास्तव में बाकी संगों से विशेष होगा। हम सब, हम न केवल खुद अकेले Krishna को भोगना चाहते हैं, पर हम सब Krishna की सेवा करना चाहते हैं और बाकी भक्तों की सेवा करना, बाकी भक्तों की भी सेवा करना चाहते हैं। और हम कै-, कैसे हमारी चेतना भौतिक है आध्यात्मिक समझेंगे? जब दूसरा व्यक्ति हमें दिखता है, क्या मैं उनकी सेवा करना चाहता हूँ, क्या वो मेरे लिए क्या कर रहे हैं, कर सकते हैं, या मैं उनके लिए क्या कर सकता हूँ, उस सवाल के द्वारा हम देख सकते हैं। और अंत में दो पॉइंट्स में देखें किस तरह से कि हमारी जो आध्यात्मिक प्रगति हेलीकॉप्टर के समान नहीं है, हवाई जहाज के समान है। तो हमें इस जगत में जो लोग हमारे साथ हैं उनके साथ निस्वार्थ सेवा भाव जागृत करना है, फिर हमारा आध्यात्मिक दिशा में और टेक ऑफ हो जाएगा। और प्रभुपाद जी राधा के लिए श्रीमती राधा रानी ये द्वितीय दो आदरणीय संबोधन शब्द इस्तेमाल करते हैं, क्योंकि जो कुछ लोग राधा को साधारण समझ लेते हैं, भौतिक और अनैतिक संबंध उनका समझ लेते हैं Krishna के साथ, उस भ्रांत धारणा से प्रभुपाद हमें संरक्षण दे रहे हैं। तो ऐसे श्रीमती राधा रानी जो सारे भक्ति के स्रोत है, उन सबसे हम प्रार्थना करते हैं आज की कृपया वो भी हमारे हृदय में थोड़ी भक्ति हमें प्रदान करे, जिससे कि हम भगवान को संतुष्ट कर सके और हम भी संतुष्ट हो जाए। बहुत बहुत धन्यवाद। श्रीमती राधा रानी की जय। श्री Radhashtami महामहोत्सव की जय। श्रील प्रभुपाद की जय। गौर भक्तवृंद की जय। जय गौर प्रेमानंदे। हरि हरि बोल।